केंद्रीय मंत्रिमंडल ने पीएमई ड्राइव योजना पीएमई ड्राइव स्कीम को मंजूरी दे दी है, जिसके तहत अगले दो वर्षों में दस हजार नौ सौ करोड़ रुपए का प्रावधान किया गया है। इस योजना का उद्देश्य इलेक्ट्रिक वाहनों को अधिक सुलभ बनाना और चार्जिंग इंफ्रास्ट्रक्चर को मजबूत करना है। इस योजना के तहत बैटरी से चलने वाले दो और तीन पहिया वाहनों, एम्बुलेंस, ट्रकों और अन्य उभरते ईवी के लिए तीन हजार छह सौ उन्यासी करोड़ रुपए की सब्सिडी दी जाएगी। हाल ही में महाराष्ट्र के राज्यपाल सी पी राधाकृष्णन ने बताया कि आदिवासी समुदायों के छात्रों के लिए 80 प्रतिशत आरक्षण वाला एक जनजातीय विश्वविद्यालय नासिक में स्थापित किया जाएगा। राज्यपाल ने अपने नासिक दौरे के दौरान विभिन्न राजनीतिक दलों के स्थानीय प्रतिनिधियों से मुलाकात की थी। वरिष्ठ माकपा नेता सीताराम येचुरी सीताराम येचुरी पासेस अवे का बहत्तर वर्ष की आयु में निधन हो गया। सीताराम येचुरी ने लगभग 50 साल पहले छात्र नेता के रूप में सीपीएम में अपनी यात्रा शुरू की थी। वे 2005 से 2015 तक पार्टी के महासचिव रहे और तीन लगातार कार्यकालों तक इस पद को संभाला। येचुरी ने साल 2004 में संयुक्त प्रगतिशील गठबंधन यूपीए सरकार के लिए भी गठबंधन निर्माण में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण की अध्यक्षता में चौवनवीं जीएसटी काउंसिल की बैठक में कई महत्वपूर्ण फैसले लिए गए। बैठक के दौरान कैंसर की दवाओं पर जीएसटी दर 12 प्रतिशत से घटाकर 5 प्रतिशत कर दी गई। इसके अलावा नमकीन और स्वादिष्ट खाद्य पदार्थों पर जीएसटी दर भी 18 प्रतिशत से घटाकर 12 प्रतिशत कर दी गई। केंद्रीय गृह मंत्री एवं सहकारिता मंत्री अमित शाह को सर्वसम्मति से संसदीय राजभाषा समिति का पुनः अध्यक्ष चुना गया है। नई सरकार के गठन के बाद संसदीय राजभाषा समिति के पुनर्गठन के लिए नई दिल्ली में समिति की बैठक हुई थी, जहां गृहमंत्री को अध्यक्ष चुना गया। केंद्रीय मंत्री राजीव रंजन सिंह प्रधानमंत्री मत्स्य किसान समृद्धि सह योजना का शुभारंभ करेंगे और मत्स्य पालन क्षेत्र में उत्पादन और प्रसंस्करण क्लस्टरों पर मानक संचालन प्रक्रिया जारी करेंगे। वहीं प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना एक गेम चेंजर के रूप में उभरी है, जो भारत के मत्स्य पालन क्षेत्र को अभूतपूर्व विकास और स्थिरता की ओर ले जा रही है।
पीएम मोदी ने ग्रेटर नोएडा, उत्तर प्रदेश में सेमिकॉन इंडिया 2024 का उद्घाटन किया। ये तीन दिवसीय कार्यक्रम सेमीकंडक्टर इकोसिस्टम को समर्पित है। इन्वेस्ट इंडिया की एक रिपोर्ट के अनुसार भारतीय सेमीकंडक्टर बाजार, जिसका मूल्य वर्तमान में लगभग तेईस दशमलव दो बिलियन डॉलर है, जिसके साल 2028 तक अस्सी दशमलव तीन बिलियन डॉलर तक पहुंचने का अनुमान है। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने राष्ट्रपति भवन में आयोजित एक समारोह में नर्सिंग पेशेवरों को वर्ष 2024 के लिए राष्ट्रीय फ्लोरेंस नाइटिंगेल पुरस्कार प्रदान किए। इस बार यह अवार्ड 15 नर्सों को कर्तव्य और सेवा के प्रति उनकी प्रतिबद्धता के लिए दिया गया। यह अवार्ड भारत सरकार के स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय द्वारा साल 1973 में शुरू किया गया था। भारत की शुभी गुप्ता ने श्रीलंका के कलुतारा में हाल ही में समाप्त हुई राष्ट्रमंडल शतरंज चैंपियनशिप में लड़कियों के अंडर माइनस सोलह में स्वर्ण और लड़कियों के अंडर बीस में कांस्य पदक जीता। शुभी ने इससे पहले राष्ट्रमंडल युवा शतरंज चैंपियनशिप में अंडर माइनस बारह स्वर्ण पदक जीता था। विदेश मंत्रालय ने हाल ही में retired IAS officer Arun Goyal को क्रोएशिया में भारत का अगला राजदूत नियुक्त किया है। इससे पहले वह भारत के चुनाव आयुक्त के रूप में कार्यरत थे। उन्हें नवंबर 2022 में चुनाव आयुक्त नियुक्त किया गया था। वह पंजाब कैडर के उन्नीस सौ पिचासी बैच के आईएएस अधिकारी थे।